जय हिंद my dear students. आज हम समझेंगे प्रीपोजिशन With के बारे में, ठीक है। हम लोग पिछले दो वीडियो में, एक में हमने इनटू देखा और एक में हमने ऑन देखा, ठीक है। और आज ये प्रीपोजिशन का थर्ड वीडियो है। हालांकि मैंने एक और फिक्स प्रीपोजिशन भी बताया है और एक सुपरफ्लुअस वाला भी बताया है, ठीक है। I hope कि आपको पढ़ने में वो बहुत अच्छा लग रहा होगा, इंटरेस्टिंग काफ़ी है, ठीक है। तो आइए हम समझते हैं बाबू इसमें प्रीपोजिशन With के बारे में। देखिए With का सबसे यदि फर्स्ट रूल समझे तो With का यूज हम लोग करते हैं टुगेदर, टुगेदर के सेंस में। टुगेदर मीन्स क्या होता है, के साथ, ठीक है ना बाबू। टुगेदर के सेंस में मतलब के साथ के लिए, जैसे हम बोले हिंदी साथ, के साथ या साथ साथ, ठीक है ना, के साथ या साथ साथ। जैसे एक एग्जाम्पल हम लिखे I am With you, ठीक है ना, I am With you, मैं तुम्हारे या मैं आपके साथ हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ With का मतलब क्या हुआ, साथ, ठीक है, मतलब मैं आपके साथ हूँ, ठीक। तो पहला यूज किया जाता है टुगेदर के सेंस में। देखिए एक क्वेश्चन आया हुआ, पूछा हुआ था एसएससी 2013 में, क्वेश्चन था come what, come what may we are blank you, ठीक है। और ऑप्शन दिया हुआ था, चार ऑप्शन थे। सबसे पहला समझना है कि कम what may का अर्थ क्या होता है, तो इसका मतलब होता है चाहे जो हो। ये एक फ्रेज है, कम what may का अर्थ होता है चाहे जो हो। तो इसमें भी हमारा ऑप्शन था एंड ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा With ही होगा, ठीक है ना, With ही होगा। ऑन था, इन था, With था, मान लीजिए एक प्रीपोजिशन कुछ नहीं दिया था या नॉट दिया था, तो उसमें भी हम लोग किसका यूज करेंगे बाबू, With का यूज करेंगे, ठीक है ना। एक और एग्जाम्पल हम देखते हैं, जैसे she is, she is sitting blank her mother, blank her mother, ठीक है। अब मान लीजिए आपके लिए ऑप्शन है इन, बी है ऑन, सी है इनटू एंड डी है With. तो हमारा कौन सा हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन With हमारा हो जाएगा। She is sitting With her mother, वह अपने माँ के साथ बैठी हुई है, ठीक है ना। अब इसमें बिसाइड भी हो सकता है, बट अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा यहाँ With का यूज होगा, ठीक है। ये देखिए, हालांकि ये पुराना हो गया, अब इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछ नहीं रहा है, बट समझना सबको है। जो आजकल क्वेश्चन पूछ रहा है, देखिए अब हम लोग जो देखेंगे उससे क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए इसको हम समझते हैं। तो इसका बी कंसेप्ट है बाबू With का कि फॉर instrument, for instrument touching, ठीक है ना, फॉर इंस्ट्रूमेंट टचिंग। कहने का अर्थ ये है कि कोई भी यंत्र जब हमसे स्पर्श करता है, यंत्र होना चाहिए और वो टच करना चाहिए, ठीक है ना। उस सेंस में भी हम लोग किसका यूज करते हैं बाबू, With का यूज करते हैं, ठीक है ना। जैसे हम एग्जाम्पल लिख रहे हैं, हम बोले he writes blank a pen, ठीक है। सेकंड लिखे he writes blank a pencil, ठीक है। थर्ड लिखे, एग्जाम्पल से हमारा क्लियर हो जाएगा। देखिए थर्ड लिखे Shyam killed a tiger blank a sword. Sword means क्या होता है, तलवार होता है, ठीक है। और यहाँ फोर्थ एग्जाम्पल लिखे he writes blank pencil. Fifth example हम यहाँ लिखे ही राइट्स ब्लैंक इंक, ठीक है ना। तो आइए हम समझते हैं, पहला एग्जाम्पल है और इसके लिए ऑप्शन मान लीजिए हम यहाँ दे देते हैं, ठीक है, इन दे देते हैं, B on, C into and D मान लीजिए With, ठीक है। तो देखिए हम दूसरा यूज में बताए हैं बाबू कि फॉर इंस्ट्रूमेंट टचिंग, सबसे पहला बात कि जब इंस्ट्रूमेंट टचिंग हो, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट का मतलब होता है औजार, जब इंस्ट्रूमेंट टच, टचिंग हो तो उस सेंस में हम With का यूज करते हैं। कह रहा है कि he writes blank a pen. एक बात ध्यान रखिएगा कि इंस्ट्रूमेंट तो टच होना चाहिए और उस सेंस में तीन चीजें होना चाहिए, टच तो होना ही चाहिए, उसमें मतलब तीन चीजें होना चाहिए। जैसे जब हम लिखेंगे he writes blank a pen, ठीक, वह पेन से लिखता है, तो मान लीजिए पेन हो गया, एक जो लिखता है वो हो गया, और एक मान लीजिए जिस चीज़ पर, जैसे हम पेपर पर यहाँ लिख रहे हैं, ठीक है ना, तो एक तो पेन हो गया, एक हमारा हाथ से टच है, और जब हम लिखेंगे तो पेपर से टच हो जाएगा, ठीक है। तो इस सेंस में भी हम याद रख सकते हैं। बट इसमें हम लोग का कंफ्यूजन क्या होता है कि बाई लगा कर देता है, he writes by a pen, जो गलत है, ठीक है ना। हम जब भी यूज करेंगे तो इंस्ट्रूमेंट के लिए किसका यूज करते हैं बाबू, With का, ठीक है। He writes with a pen, I hope clear हो गया होगा। He writes blank a pencil, वही बात है, यहाँ भी हम किसका यूज करेंगे, With का यूज करेंगे, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट है, औजार है, पेंसिल भी क्या है हमारा औजार है, ठीक। अब देखिए Shyam killed a tiger blank a sword, sword का मतलब बाबू होता है तलवार।
ठीक है, इसमें भी तीन चीज़ है। तीन चीज़ क्या क्या है समझिएगा। एक तो मान लीजिए टाइगर हो गया और एक श्याम हो गया दो और एक स्वॉर्ड। जब मान लीजिए कि तीन चीज़ें स्पर्श में होगा, जब श्याम टाइगर को मारा होगा तो तीन चीज़ें स्पर्श में आई होगी, टच में आई होगी, इसलिए हम यहाँ भी किसका यूज़ करेंगे बाबू? With का यूज़ करेंगे। ठीक है, यहाँ भी किसका यूज़ करेंगे? With का यूज़ करेंगे। यहाँ फोर्थ एग्जाम्पल है, ही राइट्स ब्लैंक पेंसिल और ही राइट्स ब्लैंक इंक। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ नोट करके हम लिख दे रहे हैं, ठीक है। देखिए इन पेंसिल होता है, ठीक है ना। अगर पेंसिल के साथ हमारा, पेंसिल के साथ ध्यान रखिए कि कभी भी यदि आर्टिकल का यूज नहीं हो तो हम उस सेंस में इन का यूज करते हैं। अब ये फ्रेज है, फ्रेज है इन पेंसिल और इंक वाला भी, ठीक है, इंक वाला में भी हम लोग किसका यूज करते हैं? इन का, ठीक है ना। राइट, देखिए राइट इन इंक, ठीक, और राइट इन पेंसिल, समझ गए ना। अब यहाँ देखिए हम पेंसिल के साथ ए क्यों लगाए हैं, क्योंकि यहाँ With इसलिए लगाए हैं क्योंकि आगे ए लगा हुआ है, ठीक है ना बाबू। तो ए जब है it means हम With का यूज करेंगे, आर्टिकल है तो, और यदि नहीं है तो ये फ्रेज बन गया हमारा, और फ्रेज जब बन जाएगा तो हम किसका यूज करेंगे बाबू, किसका यूज करेंगे? इन का यूज करेंगे, ठीक है ना। हमने यहाँ से फिर से देख लीजिए कि इंस्ट्रूमेंट के लिए हमने बताया कि यदि इंस्ट्रूमेंट रहेगा, टचिंग रहेगा तो With का जनरली यूज करते हैं, ठीक, जैसे he writes with a pen, he writes with a pencil, ठीक है, Shyam killed a tiger with a sword. But यहाँ फोर्थ में क्या बताया, पेंसिल है लेकिन पेंसिल से पहले आर्टिकल नहीं है, इसलिए हम लोग किसका यूज किए हैं, इन का यूज किए हैं, और इन इंक तो होता ही है, ठीक है, के लिख लीजिए I N के, ठीक है ना। इंक के साथ भी हम किसका यूज करते हैं, इन का। आप देख देखिएगा बहुत ज्यादा बार यहाँ लिख लीजिए कि राइट इन इंक, ठीक है, and write in pencil. I hope कि ये क्लियर हो गया होगा, ठीक। अब पेंसिल के साथ हम With का भी यूज करेंगे कब, जब हमारा आर्टिकल होगा इससे पहले तब, ठीक है। आइए हम लोग नेक्स्ट रूल देखते हैं। आइए हम लोग आगे हम कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, जैसे पिछले वीडियो में हमने देखिए With का तो दो रूल हमने पढ़ लिया, उससे ज़्यादा एक्चुअली रूल होता नहीं है और हम प्रैक्टिस में देखेंगे। यहाँ हमने चार क्वेश्चन लिखा है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए और चारों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला क्वेश्चन हमने लिखा है कि he is sitting blank a chair, ठीक है। मान लीजिए ऑप्शन है इन ऑन, ठीक है, इन टू भी है मान लीजिए और With भी है, ठीक। तो हम इसमें किसका यूज करते हैं बाबू, ऑन का यूज करते हैं, ठीक है। किसका यूज करते हैं, ऑन का। He is sitting in an arm chair, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है थोड़ा सा समझिएगा कि he is sitting on a chair लिख दिए और यहाँ आर्म चेयर है तो हम इन का यूज कर दिए। देखिए रीजन समझिएगा, थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझिएगा।
जहाँ हम आराम से बैठते हैं, जहाँ हम आराम के साथ बैठते हैं, जहाँ स्ट्रेटली नहीं मतलब आराम से आ, कोई भी व्यक्ति बैठा हुआ रहता है, उस सेंस में हम यूज करते हैं इन का, ठीक। और जहाँ अलर्ट होकर स्ट्रेट बैठा जाए वहाँ हम लोग यूज करते हैं ऑन का, ठीक है ना। आप कुर्सी पर जनरल जनरल कुर्सी पर चेयर पर जब हम बैठते हैं तो स्ट्रेट होकर बैठते हैं, इसलिए ऑन का यूज करिएगा, ठीक है ना। ये क्वेश्चन दोनों पूछा हुआ है। अब यहाँ an arm chair, arm chair का मतलब आराम वाला कुर्सी देखे होंगे, जिसे हम आराम से पीछे भी होकर बैठ सकते हैं, आप लोगों ने भी देखा होगा, ठीक है। इसलिए हम यहाँ इन का यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ हम किसका यूज करेंगे, इन का, बट केवल चेयर रहेगा तो ऑन का यूज करेंगे, ठीक है। I hope कि क्लियर हो गया होगा। अच्छा, नेक्स्ट कह रहा है कि he is sleeping blank bed, ठीक, he is sleeping blank bed. अब इसमें किसका यूज करेंगे, ठीक। और यहाँ दूसरा हमने लिखा है he is sitting blank the bed. यहाँ देखिए स्लीपिंग, he is sleeping, यहाँ क्या हो जाएगा, इन बेड, ठीक है, he is sleeping in bed, और यहाँ हो जाएगा ऑन the bed. अब यहाँ भी सुनिए क्यों he is sleeping in bed, इसलिए क्योंकि बेड सबसे पहला, बेड जब स्लीप के लिए यूज हो तो हम आर्टिकल the का यूज नहीं करते हैं। आप लोगों ने भी आर्टिकल में पढ़ा होगा कि मान लीजिए बेड हो गया, टेम्पल हो गया, स्कूल हो गया, ये सबसे पहले आर्टिकल का यूज नहीं किया जाता है। बट बेड यहाँ जब मान लीजिए प्राइमरी, प्राइमरी जो इसका काम है वो अगर उसके लिए यूज होते इससे पहले आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। लेकिन बेड का यूज दूसरे कार्य के लिए, जैसे कह रहा है कि he is sitting, अब बेड तो सीटिंग के लिए नहीं ना होता है, जनरली स्लीपिंग के लिए होता है, ठीक है। इसलिए हम अब देखिए जो जनरल यूज होता है, जैसे कि मान लीजिए अगर बेड कह रहा है तो बेड पर हम लोग क्या करते हैं, सोते हैं, इसलिए हमने यहाँ इन का यूज किया है, ठीक है। अगर प्राइमरी यूज हो तो इन प्रीपोजिशन का, अगर सेकेंडरी हो तो हम लोग किसका यूज करेंगे, ऑन का यूज करेंगे। इसलिए he is sitting on the bed हो जाएगा, ठीक है ना। अब ऐसे भी समझिए ना, जब हम सीट करेंगे, जब हम बेड पर मान लीजिए बैठे हुए रहेंगे तो बेड पर तो आराम से सोएंगे नहीं, ऐसे भी समझ सकते हैं। इसलिए हम लोग यहाँ किसका यूज किए हैं, ऑन का यूज किए हैं, ठीक है। और एक बात समझ सकते हैं कि जब यहाँ पर जब हम बैठेंगे बेड पर ना, तो हमारा सतह बन जाएगा। सतह कहने का मतलब मान लीजिए बड़ा बेड हो गया, बड़ा जब बेड हो गया तो वहाँ एक पॉइंट बन जाएगा। और हम कल ही बताए थे ऑन में कि जब पॉइंट बन जाता है ना किसी डेफिनेट पॉइंट पर, अगर कोई भी चीज़ मान लीजिए बैठा हो चाहे कोई भी चीज़ रखा हो, तो उस सेंस में हम लोग ऑन का यूज़ करते हैं, ठीक है। ओके my dear students, तो आप वीडियो देखकर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। चलिए धन्यवाद।